हेलो फ्रेंड्स कैसे हो आप सब मैं हूँ सुदेश नागर व्लोग तो मैं सबसे पहले आप सबसे सोरी बोलती हूँ कि के दिन से मेरे व्लोग नहीं आ रहे हैं तो व्लोग ना आने का रीजन पहले तो आपको मैंने बताया था कि मेरी थोड़ी तपित खराब है और उपर से म लगता कि घर में अगर किसी की जादत विद्खराब है तो उसको छोड़के आप मतलब कुछ ऐसा काम करो तो मैंने उसी वज़य से व्लोग नहीं बनाई थे लेकिन अब मेरे हस्वेंट थोड़े अच्छे हैं और आज मैं आप सब के लिए लेक्याई हूँ कुछ मिश्का मेरे साथ बैठी हुई है तो आज मैं आप सब के साथ कुछ फोटो शेयर करूंगी तो यह जो फोटो है यह मेरे बेटे के जो फिप्त बड़े था पांचवा बड़े था तब उसकी फोटो खीची थी और मैंने यह निकाल के एक साइड रख ली है एल्बम मे से ताकि आप आराम से देख पाओ तो यह है मिश्का और उस टाइम बें मिश्का दो साल के आसपास थी और यह इसकी बुवा की बेटी है सबसे चोटी बुवा है वह आई हुई थी उस तीन तो उनकी बेटी है और यह आगे आपको मिश्का दिख रही है और उसके बाद ये भी मिश्का है और ये भी मिश्का है तो ये कुछ फोटो थे जो फोटोग्राफर ने लिये थे और उसके बाद ये मम्मी है इधर और ये नानी है ये मम्मी के भाई का बेटा है तो जो मम्मी है उनके भाई हमारे पास में ही रहते हैं मतलब हम सब एकी कलोनी में रहते हैं और ये ताई है मेरे गाम की है मम्मी की बेस्ट फ्रेंड है और मेरी ताई लगती है क्योंकि मेरे गाम की है ये तो ये मम्मी से मिलने के लिए आती थी उस टाइम पर और उसके बाद ये है पापा तो ये मेरे ससुर जी है और टूटू उन को केक खिला रहा है और यह आ गई मिश्का तो फरवरी का टाइम था तो फरवरी 17 फरवरी को बड़े आता है टूटू का तो मिश्का पहन रखा है कुछ इसके टाइप की ड्रेस थी उस टाइम पर और ज्यादा ठंड नहीं थी तो मैंने इसको हाइनेक पहना दिया था और जो उसके बाद यह है पापा और मिश्का है यह देखिए गंजी है यह आशी है यह टूटू को पापा केक खिला रहे हैं यहां पर भी सेम पिक है मतब केक खिला रहे हैं और उसके बाद यह दोनों है भाई भेनों की पिक यह देखिए टूटू और मिश्का तो एक साथ इनकी ये फोटो किच्वाई है और ये है पूरी family तो ये मेरे देवर है ये मेरी नंद है तो ये सबसे छोटे है मेरे धेवर ये नंद है जो पाचो भाई बहन थो ये आप चोथे नंबर पड़ाती है ये सबसे लाश्क में आता है ये है मेरी नरंद की बेटी ये मम्मी है ये नानी है मैंने आप सब को इनके बारे में बता दिया है फिर उसके बाद फिर से टूटू मिश्का की एक साथ पिक है और उसके बाद ये आशी है और मिश्का है और ये कुछ मेरी फोटो है तो मैं तरह से थी पहले और जैसे बहु रहती है घर में अब तो खेल थोड़ा सा अलग रहते हैं थोड़ा कई साल होगे शादी को तो थोड़ा सा तरीका चेंज हो जाता है लेकिन जब घर में रहते हैं तो हमारे कूचरों में इसी तरीके से रहते हैं सर पे टुपट्टा रखके य यह बुवा है मिश्का की और गोल्टी मैंने बताया था और यह उनकी बेटी है यहां पर बुवा अपने बतीजे को केक खिला रही है आशी भी बैखी हुई है और यह ताई के साथ है मेरी और इनकी फोटो हमने ताई के साथ खिचवाई थी उसके बाद फिर यह मम्मी है और यह मेरे हस्वेंड है यह देवर है तो तीनों ने एक साथ फोटो खिचवाई थी और उसके बाद यह फिर जैसे इनकी मामा की बेटी है यह यह मतलब इनके मामा के बच्चे है यह आशी है मेरे हस्वेंड के मामा के बच्चे और उसके बाद यह इनकी मौसी की बेटी है मेर हस्बेंड की और यह भाई बेन है तो यहां पर फोटो खिचवाई हैं उसके बाद फिर है यह इनकी मौसी की बेटी है सौरी यह मामा की बेटिया है यह मेरे हस्बेंड है यह टूटू है और यह है मम्मी के साथ हमारी फोटो तो इधर मैं खड़ी हूं और इधर मेरे हस्बें हो है नानी के साथ और यह जतीजा है और ऊसके बाद फिर से मिश्का की एक फोटो आजाती है क्योंकि मिश्का के बहुत सारी फोटो कीची थी यह केक- चकट ऑइढ़ा है तो अजुमन नाम है जो असली नाम है तूटो तो वैसे प्यार से बोलते हैं तो यह केक था और यहां पर केक सेलीब्रेशन है तो मौमबत्ती को बुझाते हैं तो यहां पर यह मौमबत्ती बुझा रहा है टूटू और यह है टूटू अखेला खड़ा हुआ है सोफे पर और यह आशी है जो मैंने आपको बताए थी मेरे नरंद की बेटी फिर से यह अशी है और यह फोटो भूत बार में खिचवाई थी मितलम मैं लेने गई तूटू को तब रस्ते में बने फोटो खिचवाई थी और इस वह इन के साथ रखी हुई है मैंने और ये टूटू मिशका आशी तीनों की फोटो है तो ये मिशका थोड़ी रो रही थी उस ताइम पर तो मैंने इसको पकड़ लिया था मिशका को थोड़ा सा ये मेरे साथ जादा रहना पसंद करती थी उस ताइम पर और ये टूटू है ये वही है टूटू के चाचा है टूटू की बुआ है और ये है ये सवे मामा की बेटी है और इनकी बेटी है और यहाँ पे ये फैमिली पिक है पापा है मेरी नंद है और ये मैं हूँ दीदी के साथ मेरी नंद के साथ और ये फिर ताई और दीदी की फोटो है ये है पापा की फोटो तो कुछ इस तरीके से ये उस दिन हमने फोटो खिचवाई थी याद रहती है ये चीजे तो उसकी वज़े से तो मैंने सोचा चलो मैं आज आपके साथ ये कुछ फोटो है शेयर कर देती हूँ और फ्रेंड्स मैं अभी आपके साथ और सारी बहुत सारी फोटो है जो मैं बीच बीच में लेके आती रहूंगी मेरे हस्बेंड की शाजी से पहले की भी फोटो है वो भी है और भी बहुत सा लगी होगी प्लीज लाइक कीजिए शेयर कीजिए कमेंट करके बताई आपको केशी लगी और सब्सक्राइब कर लीजिए अगर नए है और बैल आइकोन को जरूर प्रेस करें तो मिलती हूँ एक नई वीडियो में तब तक के लिए बाबाए टेकेव